हेलो, मैं हूं तौसीफ़ और आप देख रहे हैं Billi4You। आज का ये वीडियो wifi की प्राइवेसी के ऊपर है। अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका wifi कौन-कौन यूज़ कर रहा है, आपके wifi से कौन-कौन सा डिवाइस कनेक्टेड है, या आप किसी पर्सन या डिवाइस को ब्लॉक करना चाहते हैं कि वो आपका wifi ना यूज़ करे, या फिर आप एक ऐसा डिवाइस लिस्ट क्रिएट करना चाहते हैं कि सिर्फ वही डिवाइस आपके wifi को यूज़ कर सके, बाकी डिवाइस जिनके पास आपका wifi पासवर्ड है बट फिर भी वो आपके wifi को यूज़ ना कर सके। तो आज की इस वीडियो में हम यही सारी चीज़ें सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि हमारे wifi से कौन-कौन सा डिवाइस कनेक्टेड है। इसके दो तरीके हैं। पहला, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है या फिर आप गूगल में सर्च कर सकते हैं Wireless Network Watcher और आप इस सॉफ्टवेयर को सिंपली डाउनलोड कीजिए। अगर आप डिस्क्रिप्शन को फॉलो कर रहे हैं तो आप इस पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए और यहाँ पे है डाउनलोड का ऑप्शन। तो मैं यहाँ से simply download wireless network watcher in zip file मैं इसे डाउनलोड करूँगा और मैं यहाँ से लोकेशन चूज़ करता हूँ, मैं इसे डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ एंड स्टार्ट डाउनलोड। अब हम लोग चलते हैं लोकेशन की तरफ जहाँ पे मैंने इसे सेव किया है। तो डेस्कटॉप पे मैंने सेव किया है, ये देखिए ये फाइल यहाँ पे अपीयर है। तो आप इसे सिंपली एक्सट्रैक्ट कीजिए, extract all and extract. Okay, ये देखिए हमारा एक्सट्रैक्ट हो गया, ये ओपन हो गया। अब यहाँ पे Wireless Network Watcher मतलब डब्ल्यू नेट वॉचर यहाँ पे है, इसे आपको ओपन करना है सिंपली। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशंस आ गई। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहला जो है IP Adress अगर आप देखें तो one nine two dot one six eight dot zero dot one और यहाँ पे MAC Adress है। तो सबसे पहला जो है मैं टीपी लिंक router से एक्चुअली कनेक्टेड हूँ, मेरा जो wifi router है टीपी लिंक का है, तो यहाँ पे उसका जो है IP address and MAC address आ रहा है। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तीन डिवाइस जो है वो अभी कनेक्टेड है हमारे wifi से, सैमसंग, सैमसंग एंड यहाँ पे जो हमारा डेस्कटॉप है। यहाँ से हमने सिंपली देखा कि हमारा जो wifi है वो तीन डिवाइस से कनेक्टेड है, वन, टू एंड थ्री। ये जो हमारा router का यहाँ पे router की डिटेल्स है। तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे तीन डिवाइस कनेक्टेड है। आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, Wireless Network Watcher आपको डाउनलोड करना है और उसे ओपन करना है। तो जो भी डिवाइस आपके wifi से कनेक्टेड होगा वो सारी इन्फॉर्मेशन आपकी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, उसका IP address and MAC address. आप चाहें तो इसमें टेक्स्ट इंक्लूड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ से आप इसमें टेक्स्ट इंक्लूड कर सकते हैं कि ये मेरा मोबाइल है, माई मोबाइल। ओके, तो आप इस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं ये जो MAC Adress है या फिर ये IP Adress है ये मेरे मोबाइल का है। वैसे ही यहाँ पे आप फ्रेंड्स मोबाइल कर सकते हैं, आप रीनेमिंग कर सकते हैं ताकि आप उस चीज़ को आइडेंटिफाई कर सकें। आप यहाँ पे आएँ तो आप देखें कि यहाँ पे चार डिवाइस कनेक्टेड है, तो एक मेरा है, एक मेरे फ्रेंड का है, तीसरा किसका है। तो इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो पहला तरीका ये था कि आप Wireless Network Watcher आप डाउनलोड करें, और दूसरा तरीका ये है कि आप टीपी लिंक की वेबसाइट से देख सकते हैं ये सारी डिटेल्स, और वहीं हम लोग देखेंगे कि किसी डिवाइस को अगर हमें ब्लॉक करना हो तो हम कैसे ब्लॉक करेंगे। तो चलिए लॉगिन कीजिए अपने टीपी लिंक वेबसाइट के ऊपर। मैं यहाँ पे सिंपली टाइप करूँगा टीपी लिंक का जो डिफ़ॉल्ट IP Adress है one two dot one six eight dot zero dot one और इंटर किया। इंटर करने के बाद यहाँ पे देखिए लॉगिन एंड पासवर्ड आ गया, लॉगिन करने के लिए आ गया। तो आपका जो भी router का जो भी पासवर्ड है, यूज़र आईडी एंड पासवर्ड है, वो यहाँ पे इंटर कीजिए। मैं आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि यहाँ पे जो user ID and user password जो डिफ़ॉल्ट होता है वो एडमिन एडमिन होता है। आप यूज़र नेम में भी एडमिन डाल सकते हैं एंड पासवर्ड में भी एडमिन डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे चेंज कर चुका हूँ क्योंकि ये प्राइवेसी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आप पहले अपने जो भी आपका router है उसके आप यूज़र आईडी एंड पासवर्ड पहले चेंज कर लें, क्योंकि अगर मैं आपके wifi से कनेक्टेड हूँ और मुझे पता है कि इसका डिफ़ॉल्ट आईडी क्या होता है, ये डिफ़ॉल्ट पासवर्ड क्या होता है, तो मैं आपके wifi को हैक कर सकता हूँ। मैं टीपी लिंक के वेबसाइट पे जाके वहाँ से पासवर्ड चेंज कर सकता हूँ, वहाँ से आपको ब्लॉक कर सकता हूँ। तो आप सबसे पहले अगर आपने अभी तक अपने यूज़र आईडी एंड पासवर्ड को चेंज नहीं किया है तो आप पहले इसे चेंज कर लें। तो सिंपली मैं यहाँ पे अपना यूज़र आईडी टाइप करूँगा Billi 4 You हमेशा की तरह, एंड पासवर्ड जो है हमारा मैं ये आपको नहीं बताऊंगा, एंड then okay कीजिए, सिंपली लॉगिन कीजिए। ये देखिए आप टीपी लिंक के वेबसाइट पे आ गए हैं। यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है आपकी IP address, MAC address and जो भी आपकी डिवाइस से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन है। तो मैं इन सब चीज़ों पे ज़्यादा डिटेल्स में बात नहीं करूँगा। सिंपली आप आइए DHCP पे, डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल, इसके अंदर आप आइए DHCP clients list में, एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी तीन डिवाइस कनेक्टेड है। मैं आपको यहाँ से भी दिखा सकता हूँ, आप मैच कर सकते हैं IP address and MAC address, यहाँ पे भी तीन डिवाइस है। एंड यहाँ पर भी आप जो वेबसाइट है टीपी लिंक का, यहाँ पर भी तीन डिवाइस है। तो यहाँ से आप MAC Adress भी देख सकते हैं एंड IP Adress भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। किसी भी डिवाइस का IP Adress अगर आपको देखना हो तो आप कैसे देखेंगे? सबसे पहले अगर लैपटॉप में अगर देखना हो तो आप लैपटॉप में सिंपली सर्च बॉक्स में अगर टाइप कीजिए CMD and command prompt open कीजिए। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करने के बाद यहाँ पे आप एक कमांड दीजिए IP config C O N F I G sorry C O N F I G and enter कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि I P V four address जो है one nine two one six eight dot zero last में वन ज़ीरो वन। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, वेबसाइट के ऊपर भी देख सकते हैं वन ज़ीरो वन जो हमारा पीसी का IP Adress है। एंड यहाँ पर भी आप देख सकते हैं Wireless Network Watcher के ऊपर कि यहाँ पे डेस्कटॉप का जो IP Adress है वन ज़ीरो वन है। बट यहाँ पे MAC Adress भी है। अगर MAC Adress एक्चुअली किसी भी डिवाइस का फिजिकल एड्रेस होता है जो नॉर्मली चेंज नहीं होता है। अगर आप दूसरे wifi से कनेक्ट होंगे तो आपका IP Adress में भी चेंज हो जाएगा, बट जो MAC Adress है वो चेंज नहीं होगा। तो किसी भी डिवाइस का MAC Adress हम लोग कैसे देखेंगे? फिर से आप कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कीजिए और उसमें आप एक कमांड दीजिए I P config slash all and enter कीजिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे यहाँ पे आपको इन्फॉर्म, बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल है। तो यहाँ पे एक्चुअली आपको बहुत सारे, बहुत सारा MAC Adress मिल जाएगा। फिजिकल एड्रेस मैंने आपको बताया, यहाँ पे देखिए कि एडाप्टर का, इथरनेट एडाप्टर का या फिर लैन का। यहाँ पे हम लोग wifi से कनेक्टेड हैं तो नॉर्मली सबसे पहले हम लोग wifi का देखें। तो फिजिकल एड्रेस यहाँ पे आप देखें, physical address six four two seven three seven D four six A E seven. आप यहाँ भी देख सकते हैं वो इन्फॉर्मेशन है ना, ई सेवन लास्ट में एंड सिक्स फोर। एंड उसी तरीके से आप यहाँ भी देख सकते हैं सिक्स फोर एंड लास्ट में ई सेवन। तो हमने अभी तक सिंपली देखा कि कौन-कौन से डिवाइस हमारे wifi से कनेक्टेड है। हमने Wireless Network Watcher का यूज़ किया और हमने टीपी लिंक के अंदर डी एच सी पी के अंदर आकर के D H C P client list में हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे कौन-कौन सा डिवाइस कनेक्टेड है। अगर हमें किसी डिवाइस को ब्लॉक करना हो तो हम वो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले किसी भी डिवाइस को अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो आपको उसका MAC Adress पता होनी चाहिए। हम यहाँ से तो MAC Adress देख सकते हैं किसी भी डिवाइस का, किसी फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो एंड्रॉयड मोबाइल है जो है मैं उसको ब्लॉक करना चाहता हूँ, बट यहाँ पे मैं कंफर्म नहीं हूँ कि ये किस मोबाइल का ये MAC Adress है या फिर किस मोबाइल का IP Adress है। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के अंदर और उसमें देखते हैं कि हमारे इस मोबाइल का, जिस मोबाइल को भी हम ब्लॉक करना चाहते हैं या फिर जो भी मोबाइल है उसका IP Adress और MAC Adress कैसे देखेंगे। तो सबसे पहले आप जाइए सेटिंग्स में एंड सेटिंग्स के अंदर आपको जाना है अबाउट डिवाइस में। तो मैं जाता हूँ मोड में एंड यहाँ पे अबाउट डिवाइस का ऑप्शन है। अबाउट डिवाइस के अंदर आपको जाना है स्टेटस में एंड स्टेटस में आप ये इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये IP Adress है और यहाँ पे wifi MAC Adress है। तो wifi MAC Adress जो है सेवन एट एंड लास्ट में एफ ए है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं इस डिवाइस को ब्लॉक कर दूँ। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो wifi कनेक्टेड है एंड wifi नेटवर्क जो है वो यूज़ हो रहा है, बट मैं जैसे इसे ब्लॉक करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली जो हमारा wifi नेटवर्क है वो गायब हो जाएगा, wifi नेटवर्क जो है, wifi जो है वो डिसकनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए इसके लिए चलते हैं हम लोग वायरलेस में। पहले यहाँ से हम लोग इसकी, इसका जो MAC Adress है वो हम लोग यहाँ से कॉपी कर देते हैं, कंट्रोल सी प्रेस करके एंड चलते हैं वायरलेस के अंदर वायरलेस मैक फिल्टरिंग।
एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि wireless MAC filtering, wireless MAC filtering अभी जो है वो डिसेबल है। तो अगर हमें इनेबल करना हो तो यहाँ से हम इनेबल कर सकते हैं। पहले उससे पहले देखते हैं कुछ सेटिंग्स। फिल्टरिंग रूल्स, यहाँ पे आप किसी भी, अगर आप डिनाई लिस्ट क्रिएट करना चाहते हैं या फिर अलाउ लिस्ट, है ना। इसमें डिनाई में क्या होगा कि आप किसी भी, अगर किसी भी डिवाइस को अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप इसको, आप इसको मार्क करके रखिए, या फिर अगर आप एक अलाउ लिस्ट क्रिएट करना चाहते हैं कि आप सिर्फ ये ये डिवाइस इससे कनेक्ट हो सकते हैं, बाकी डिवाइस कनेक्ट नहीं हो सकते हैं। अगर उनके पास wifi भी है फिर भी वो नहीं कनेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले डिनाई लिस्ट क्रिएट करते हैं, ब्लॉक लिस्ट क्रिएट करते हैं। तो सिंपली ऐड न्यू में जाइए और यहाँ पे MAC Adress, उस डिवाइस का MAC Adress टाइप कीजिए। तो मैं यहाँ पे सिंपली कंट्रोल वी प्रेस करके मैं उस चीज़ को टाइप करूँगा एंड यहाँ पे मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ my mobile, okay, my mobile, and मैं इसे सेव कर देता हूँ। मैंने इसे सेव कर दिया। तो ये हमारा क्या हुआ कि अभी यहाँ पे डिनाई लिस्ट में, मतलब ब्लॉक लिस्ट अभी यहाँ पे मार्क किया हुआ है, मैंने अभी इसे इनेबल नहीं किया है। अब मैं मोबाइल में आपको दिखाता हूँ कि मोबाइल में आप देखें कि अभी यहाँ पे जो नेटवर्क हमारा कनेक्टेड है, बट जैसे मैं इसे इनेबल करूँगा हमारा जो है wifi वो डिसकनेक्ट हो जाएगा। देखिए जैसे मैंने इनेबल किया एंड मेरा जो wifi नेटवर्क था वो डिसकनेक्ट हो गया। अब मैं अगर wifi में जाता हूँ, मैं अपने मोबाइल के अगर wifi सेटिंग्स में जाता हूँ, मैं कनेक्शंस एंड wifi, तो यहाँ पे देखिए अभी तौसीफ़ है, बट मैं इसे अगर कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पे कुछ एरर आएगा और ये कनेक्ट नहीं होगा। कनेक्ट एंड ये देखिए फिर से देखिए ये कनेक्ट नहीं हुआ। उसी तरीके से अगेन अगर हम ट्राई करते हैं कनेक्ट, ये डिवाइस हमारा कनेक्ट नहीं होगा क्योंकि मैंने इसे यहाँ से ब्लॉक कर रखा है। उसी तरीके से अगर हम अलाउ लिस्ट क्रिएट करते हैं, फिर से मैं यहाँ से एक MAC Adress मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। फॉर एग्जांपल लिस्ट, मैंने डेस्कटॉप का MAC Adress मैंने यहाँ से कॉपी किया, control C and copy and wireless के अंदर फिर से हमें जाना है वायरलेस मैक फिल्टरिंग, एंड यहाँ से पहले मैं इसे डिसेबल कर देता हूँ। डिसेबल मैंने किया, आप देख सकते हैं कि मोबाइल के अंदर वो ऑटोमेटिकली हमारा wifi जो है वो कनेक्ट हो जाएगा। फिर से wifi एंड यहाँ से देखिए फिर से अगर मैं इसे कनेक्ट करता हूँ, कनेक्ट, ये देखिए हमारा कनेक्ट हो गया। तो मैंने यहाँ से इसे डिसेबल कर दिया। उसी तरीके से अगर हमें अलाउ लिस्ट क्रिएट करना हो तो मैं यहाँ से फिर से पहले जाता हूँ और यहाँ पे एक MAC Adress मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। मेरा जो पीसी का MAC Adress है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई पीसी, ओके, एंड मैं यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देता हूँ। मैंने यहाँ से सेव कर दिया। अभी मैंने यहाँ पे कोई भी जो है, कोई भी फंक्शन हमारा इनेबल नहीं है, वो डिसेबल है, ऑन नहीं है। अब मैं यहाँ पे अलाउ लिस्ट में जाता हूँ, अलाउ, एंड ओके प्रेस किया। अब यहाँ पे क्या है कि सिर्फ ये दो डिवाइस जो है वही कनेक्ट हो पाएगा हमारे wifi से, बाकी किसी को भी पासवर्ड पता है नहीं पता है वो हमारे इस wifi से कनेक्ट नहीं हो सकता। अगर उसे पासवर्ड पता भी है फिर भी नहीं कनेक्ट हो सकता है। तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया और मैं इसे इनेबल कर दूंगा। ओके, इनेबल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दो डिवाइस कनेक्टेड है। मैं इसे, मैं यहाँ जाता हूँ, मैं यहाँ पे इसे थोड़ा रिफ्रेश करता हूँ। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो सिर्फ दो डिवाइस कनेक्टेड है, एक मोबाइल और एक डेस्कटॉप। सेवन एट से शुरू होने वाला एक MAC Adress, यहाँ पे अगर आप देखें सेवन एट से शुरू होने वाला एक MAC Adress and six four से शुरू होने वाला है ना, सिक्स फोर से सिर्फ ये दो डिवाइस कनेक्ट है। बाकी जो तीसरा डिवाइस था उसके पास wifi पासवर्ड है बट वो डिस्कनेक्ट हो गया क्योंकि मैंने यहाँ से एक अलाउ लिस्ट क्रिएट कर दिया। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका wifi जो है कुछ ही लोग यूज़ कर पाएँ तो आप यहाँ से अलाउ लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पे उसका MAC Adress इंटर कीजिए। आपको पता है कि MAC Adress कैसे फाइंड करते हैं, मैंने आपको बताया। मोबाइल में आपको, अ, अबाउट डिवाइस के अंदर स्टेटस में जाना है, वहाँ पर आपको MAC Adress मिल जाएगा। या फिर अगर आप अपने पीसी लैपटॉप का MAC Adress चाहते हैं तो सिंपली आप कमांड प्रॉम्प्ट में जाइए और वहाँ पे एक कमांड दीजिए I P config slash all, तो वहाँ पे आपको आपके wifi का फिजिकल एड्रेस मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप ब्लॉक लिस्ट या अलाउ लिस्ट आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको ये फंक्शन नहीं चाहिए तो आप यहाँ से सिंपली इसे डिसेबल कर दीजिए। जब यहाँ से आप उसे डिसेबल कर देते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट जो, जो भी फंक्शन था वो आपका काम करने लगेगा। तब किसी के पास भी अगर आपके wifi का पासवर्ड होगा तो वो कनेक्ट हो सकता है। तो I think ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको you know आपको लगता है कि आपका wifi कोई दूसरा यूज़ कर रहा है या फिर आप किसी पर्टिकुलर पर्सन को अगर ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप यहाँ से ईजिली ब्लॉक कर सकते हैं। तो I think ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपडेट्स चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं कोई भी नई वीडियोस अपलोड करूं, आपके मैसेज में आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। And finally thank you for watching.